गर्म गुनगुना पानी पीना कितना फ़ायदेमंद होता है, यह हम सभी को पता है। ज़्यादातर लोग हेल्दी और फिट रहने के लिए सुबह उठते ही गर्म पानी में नींबू और शहद मिलाकर पीते हैं। इसे पीने से शरीर को बहुत से फ़ायदे होते हैं, लेकिन अगर आप इसी मिश्रण में थोड़ी सी हल्दी भी मिला देना तो इसके गुण और भी कई गुना बढ़ जाते हैं दोस्तों। हल्दी में पाए जाने वाले प्रमुख तत्व एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होते हैं। हल्दी से लीवर साफ रहता है और दिमाग के सेल्स बेहतर तरीके से काम भी करते हैं। तो आइए जानते हैं कि सुबह पानी में हल्दी मिलाकर पीने के आपको क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। आपको इसको बनाने के लिए ज़रूरत होगी आधा नींबू, एक चौथाई टीस्पून हल्दी, एक गिलास गर्म पानी और थोड़े से शहद की। दोस्तों सबसे पहले तो एक गिलास में आधा नींबू निचोड़कर उसमें हल्दी और गर्म पानी मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर उसमें एक चौथाई टीस्पून शहद भी मिला दीजिए। हल्दी कुछ समय बाद नीचे बैठ जाती है, इसीलिए पीने से पहले इसे अच्छे से हिलाकर ही पिएं। ओके फ्रेंड्स, दोस्तों हल्दी वाला दूध दिल की सेहत के लिए भी अच्छा होता है बहुत। इसे पीने से खून जमता नहीं है और साथ ही यह खून साफ करने में भी मददगार होता है। इसके अलावा इससे खून की धमनियों में जमाव भी हट जाता है। वहीं दोस्तों हल्दी वाला पानी भी दिल को दुरुस्त रखने के लिए ऐसे ही काम करता है। वहीं हल्दी दिमाग के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। अगर आप सुबह के समय गर्म पानी में हल्दी मिलाकर पीते हैं ना, तो यह आपके दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। वहीं हल्दी का पानी टॉक्सिक चीज़ों से आपके लीवर की रक्षा भी करता है और ख़राब लीवर सेल्स को दोबारा ठीक करने में मदद करता है दोस्तों। इसके अलावा यह पित्ताशय के काम को ठीक करने में मदद करता है, जिससे कि आपके लीवर की सुरक्षा होती है। वहीं दोस्तों हल्दी में एंडोटॉक्सिन्स पाए जाते हैं जो कि आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में भी मदद करते हैं। हल्दी के पानी का सेवन करने से आपका शरीर कोल्ड, फ्लू जैसे इन्फेक्शन से अपनी रक्षा कर पाता है। साथ ही यह वायरस से लड़ने में भी शरीर की मदद करता है। इसके अलावा हल्दी त्वचा के लिए भी एक वरदान की तरह काम करती है। अगर आप इसका सेवन करते हैं ना, तो यह आपकी त्वचा की रंगत को भी निखारती है। हल्दी में प्राकृतिक रूप से खून को साफ करने के गुण होते हैं। यह स्किन से टॉक्सिन्स को निकालते हैं और त्वचा को साफ, स्वस्थ और निखरी बनाती है दोस्तों। तो दोस्तों आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।